नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ सभी लोग बढ़िया होंगे। आज हम बनाएंगे bachi hui khichdi ka nashta। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और इजी ये रेसिपी है और देखने में तो ऐसी लगेगी कि आपने फाइव स्टार होटल से ही मंगवाई है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज की रेसिपी। और अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। तो सबसे पहले तो जो हमारे पास bachi hui khichdi थी वो मैंने यहाँ पर ली है। उसमें बारीक चॉप करके आधा सा प्याज डाला है और थोड़ी सी चॉप करके शिमला मिर्च डाली है और साथ में हल्का सा नमक। मसाले और नमक खिचड़ी में पहले से ही एडेड है, तो हम यहाँ पर हल्का सा नमक डालेंगे और एक चम्मच इसमें मैंने चाट मसाला डाला है। बाकी इसमें डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप अपने हिसाब से वैसे वेजिटेबल्स और भी इसमें ऐड कर सकते हैं। अगर आपको शिमला मिर्च पसंद नहीं है तो आप इसमें और सब्ज़ी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अब इन सबको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। कई बारी क्या होता है, कुछ घरों में खिचड़ी को थोड़ा सा पतला बनाया जाता है और कई बारी सूखी सूखी जो हमारी ये खिचड़ी होती है, तो उसी हिसाब से आप देख लीजिएगा कि इसको हमने अच्छे से मैश करना है ताकि जो है इसमें अच्छी सी बाइंडिंग सी आ जाए। तो मैंने चावल के दाने को अच्छे से मैश कर लिया है और उन सबको मिक्स कर लिया है। अब हम यहाँ पर लेंगे बड़े साइज़ का प्याज। तो मैंने पहले दो प्याज यहाँ पर छील के रखे थे, लेकिन मेरे पास खिचड़ी थोड़ी थी तो ऐसा लग रहा है कि एक ही प्याज में सारा काम हो जाएगा। तो इसको हमने बीच में से कट कर लेना है और प्याज हमने थोड़ा सा बड़े साइज़ का लेना है और इस तरीके से हाथों से प्रेस करते हुए इसके हमने इस तरीके से रिंग निकाल लेने हैं। और ये देखिए आप बड़े आराम से इसे निकाल लेंगे। अगर दिक्कत आती तो आप इसमें चाकू का यूज़ कर सकते हैं। चाकू को रिंग के चारों तरफ घुमाइए और इसके जो है रिंग आसानी से निकल जाएंगे। और जो बीज का मटीरियल होगा उसे आप किसी भी सब्जी तड़के में यूज़ कर लेंगे। तो ये देखिए मैंने सात से आठ रिंग यहाँ पर निकाल लिए है, इतने ही काफ़ी है। अब हमने जो स्टफिंग तैयार करी थी खिचड़ी वाली, उसे इस रिंग में प्रेस करते हुए अच्छे से दबाते हुए इसमें हम स्टफिंग को भर लेंगे इस तरीके से। और बाद में भरने के बाद इसको हमने हाथों से भी प्रेस करना है ताकि जो है स्टफिंग इसकी अच्छे से सेट हो जाए। अगर चाहे तो आप इसमें चीज़ भी इसमें थोड़ा-थोड़ा डाल सकते हैं अंदर, इससे भी ये बहुत ही ज़्यादा चीज़ी बन सकते हैं। तो जैसे भी आपके पास, जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप इसमें यूज़ करिए। और देखिए ये वाला जो इसका बेस इस तरीके से प्रॉपर ठीक नहीं था तो इस तरीके से आप इसे कट कर लीजिए। अगर कोई दिक्कत आती है तो इस तरीके से आप इसे कट कर सकते हैं। और अब देखिए ये बिल्कुल आराम से बैलेंस हो रहा है। तो इसी तरीके से हमने सारे रिंग जो है तैयार कर लिए है। अब हमने तवे को गर्म कर लेना है लो टू मीडियम फ्लेम पर और थोड़ा सा इसमें घी तेल जो भी आपको पसंद है वो आप लगा लीजिए, थोड़ा सा ही लगाएंगे। और उसके बाद जो हमने Stuffed Ring Onion के तैयार किए थे उनको इस पर रख देंगे और तीन से चार मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पर ही इन्हें अच्छे से कुक होने देंगे। और थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, हम इसमें वाइट तिल लगा रहे हैं थोड़े थोड़े ऊपर से, ताकि जो है दिखने में भी अच्छे लगे और जो तिल का टेस्ट आएगा वो अलग ही इसमें आएगा। तो ये थोड़े थोड़े ऑप्शनल है, आप इसमें लगाइए तो बहुत ही अच्छे लगेंगे।
और उसके बाद इसे कवर करके कुक होने देंगे मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट के लिए। उतने में जो है प्याज भी सॉफ्ट हो जाएगा और ये अंदर तक कुक हो जाएँगे, जो हमने इसमें शिमला मिर्च और प्याज एक्स्ट्रा ऐड किया था। तो ये देखिए यहाँ पर तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अभी मैं आपको दिखाती हूँ, इसको हम चेक करेंगे कि ये नीचे से जो है, ये देखिए क्रिस्पी हो चुके हैं और ये प्याज जो है सॉफ्ट हो गया है। तो अभी हम इसे पलट लेंगे और अब हम इसे लगभग एक डेढ़ मिनट के लिए ही कुक करेंगे निचली साइड से और फ्लेम को कर देंगे हाई पे, मीडियम टू हाई पे रखेंगे ताकि जो है ये जल्दी से कुक हो जाए और इसकी दूसरी साइड भी अच्छे से क्रिस्पी हो जाए। तो मैंने यहाँ पर एक मिनट बाद चेक किया था, हल्की सी ये अभी सॉफ्ट थी तो मैंने इसे फिर से पलट दिया है और इसे अब हम एक मिनट और कुक कर लेंगे, तब तक जो है इसकी लेयर जो है अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी। तो ये देखिए एक मिनट बाद इसकी जो है दूसरी साइड भी अच्छे से क्रिस्पी हो गई है। ये जो नाश्ता आज हमने बनाया है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये बनने वाला है। आप प्लीज़ ज़रूर एक बार इसे ट्राई करना। खिचड़ी का सबसे बेस्ट यूज़ मुझे ये लगा कि आप इस तरीके से इसे Stuffed onion बनाइए और चाहे आप इसे रोटी के साथ खाइए या फिर ऐसे ही चाय के साथ सर्व करिए, बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी बनने वाले हैं। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ना भूलें। और ये देखिए हमारे Stuffed onion कितने ज़्यादा सुंदर और ये टेस्टी लग रहे हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।